हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Rakesh Singhal, research analyst, और आपका स्वागत है हमारी डेली सीरीज Kal ke Bazaar Main Kya Karein. तो सबसे पहले बात करते हैं कि हम आपको बैंक निफ्टी के लेवल और निफ्टी के लेवल देते आ रहे हैं, साथ ही साथ हम आपको एक शॉर्ट टर्म वैल्यू पिक भी देते आ रहे हैं और साथ ही साथ आज हम अपने दर्शकों के सवाल भी लेंगे, तो वीडियो को पूरा जरूर देखें। इसके अलावा तो बात करते हैं आज के बाजार की। आज सबसे पहले निफ्टी का चार्ट आपकी स्क्रीन पर। आज के लिए अगर बात करें तो आज निफ्टी ओपन हुआ 9232 पर, जो कि इमीडिएटली निफ्टी ने 9170 का लो लगाया और उसके बाद जैसा हमने आपको कल बताया था कि निफ्टी एक गैप है जो उसको फिल करने की कोशिश कर रहा है, तो वो गैप 9250 और 9350 के आसपास लेवल तक है, तो उस गैप को आज निफ्टी ने फिल किया है और आज फाइनली निफ्टी ने 9343 का हाई लगाया और 9314 पर फाइनली निफ्टी ने क्लोजिंग की। अगर हम कल के लिए बात करें तो एज आज की डेट में निफ्टी अपना गैप फिल कर चुका है, तो इसलिए कल के लिए अगर हम बात करें तो कल निफ्टी 9400 तक के लेवल टच कर सकता है, जो कि उस लेवल पे एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, जो कि निफ्टी को दोबारा नीचे की तरफ 9250 और उसके बाद 9100 तक के लेवल पे ले जा सकती है। हमारा व्यू उछाल पे बिकवाली का ही है। अब बात करते हैं बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी का चार्ट आपकी स्क्रीन पर। बैंक निफ्टी की बात करें तो आज बैंक निफ्टी 19871 पर ओपन हुआ, जो कि इमीडिएटली बैंक निफ्टी ने 19585 का लो लगाया। लेकिन उसके बाद जैसा कि हमने आपको कहा था कि बैंक निफ्टी एक बैंक निफ्टी में भी एक गैप है जो बैंक निफ्टी फिल करने की कोशिश कर रहा है, जो गैप 20,500 पर जाके फिल होगा। लेकिन बैंक निफ्टी ने आज उस गैप को फिल करने की कोशिश की, हालांकि गैप अभी पूरा फिल नहीं हुआ है। तो बैंक निफ्टी ने आज 20,356 का हाई लगाया और उसके बाद फाइनली बैंक निफ्टी ने 20,268 की क्लोजिंग की। अब बात करते हैं कल की। अगर कल के लिए बात करें तो कल बैंक निफ्टी में हम 20,500 तक के लेवल तो देख सकते हैं, क्योंकि बैंक निफ्टी को अपना गैप फिल करना है। इसके अलावा हो सकता है थोड़ी बहुत और उसमें तेजी आए तो 20,800 तक के लेवल हम बैंक निफ्टी में कल देख सकते हैं। लेकिन उसके बाद एक प्रॉफिट बुकिंग आनी चाहिए, जो कि बैंक निफ्टी को दोबारा से 20,000 तक के लेवल पे और हो सकता है 19,500 तक के लेवल तक भी लेके जाए। तो हमारा व्यू उछाल पे बिकवाली का ही है। अब बात करते हैं आज का पिक ऑफ द डे, यानी कि एक short term pick of the day हम आज बता रहे हैं आपको। इसका नाम है thermax लिमिटेड। आज, आज का भाव इसका 704 है। इस स्टॉक को आप करंट प्राइस पर यानी 700 से 705 रुपए की रेंज में खरीद सकते हैं और हमारे टारगेट प्राइस 735 से 740 रुपए के हैं, जो कि लगभग 5% अपसाइड दे रहा है स्टॉक 7 से 15 दिन में। और स्टॉप लॉस स्ट्रिक्टली आप 689 का स्टॉप लॉस लगाएं, जो कि क्लोजिंग बेसिस पर होगा।
ये स्टॉक हम क्यों रिकमेंड कर रहे हैं? क्योंकि इसकी डेली आरएसआई जो है वो ओवरसोल्ड रेंज से ऊपर राइज कर रही है, साथ ही साथ डेली एमएसीडी भी सिग्नल लाइन से ऊपर जा रहा है और आज इस स्टॉक ने एक इन्वर्टेड हैमर पैटर्न भी बनाया है, तो इसलिए ये स्टॉक हम रिकमेंड कर रहे हैं। अब बात करते हैं दर्शकों के सवालों की। हमारे पास सवाल है हेमंत कपाड़िया जी का। इनका सवाल है कि इन्होंने 100 वेदांता के शेयर खरीदे हुए हैं 84 रुपीज में और ये कहते हैं कि क्या करूं, होल्ड करूं या सेल कर दूं। तो हेमंत जी, मुझे लगता है कि स्टॉक अगर तिहत्तर रुपए का लेवल ब्रेक करता है तो स्टॉक में 70 से अड़सठ रुपए के भाव भी आ सकते हैं। ऊपर में अगर स्टॉक 79 रुपीज का लेवल ब्रेक करता है क्लोजिंग बेस पे तो हम स्टॉक को 83 तक के लेवल देख सकते हैं। हालांकि स्टॉक में अगर 87 का लेवल ब्रेक होता है तो ही हम एक अच्छी तेजी देख सकते हैं जो कि स्टॉक को 95 से 100 तक के लेवल ले जा सकती है। हालांकि हमारा व्यू अभी स्टॉक को होल्ड करने का ही है। दूसरा सवाल है राज कपाड़िया जी का। इनका सवाल है आईसीआईसीआई बैंक पर। ये एक महीने के लिए खरीद, खरीदना चाहते हैं आईसीआईसीआई बैंक को। राज जी, पहले तो मैं बता दूं कि हमारा व्यू बैंकिंग सेक्टर पर, हम, हमने अभी तक व्यू ये रखा है कि आप बैंकिंग सेक्टर से दूर रहें और अगर आप खरीदना भी चाहते हैं, स्टॉक अभी तीन सौ इक्यावन रुपए के रेट पर चल रहा है। स्टॉक में एक गैप है जो कि ये स्टॉक 360 या 365 तक लेवल पर फिल कर सकता है। तो आप ज्यादा से ज्यादा अगर स्टॉक अगर स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम के साथ ऊपर जाता है या 360 365 के लेवल को तोड़ता है तो हम 375 से 380 के लेवल ही देख सकते हैं। अदरवाइज उससे ज्यादा इसमें गुंजाइश मेरे को लग नहीं रही। हालांकि मेरा व्यू यही रहेगा कि आप इस, इस सेक्टर से ही आप थोड़ा सा दूरी बनाए रखें। बाकी अगर आपके किसी पार्टिकुलर स्टॉक को लेकर कोई क्वेश्चन है तो हमें जरूर लिखें, हम उनके आंसर देने की कोशिश करेंगे। बाकी हमारे वीडियो को देखते रहें और मुनाफा कमाते रहें। घर पर ही रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।